नमस्कार दोस्तों, NK Monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। प्रस्तो थे चारक के नीती के आधुनी कुरूप अंतरल की एक और वीडियो। चारक के नीती को अच्छी तरह समझने के लिए वीडियो कोंत तक देखना आवश्यक है। क्यूंकि चारक की जी कहते हैं अधूरा ज्यान हमेशा घातक होता है। दोस्तों, आज हर इनसान बहुत जल्दी सफल होना चाहता है। हर कोई चाहता है कि वो सफल बने। कोई भी सफलता पाने के लिए इंतजार करना बिल्कुल नहीं चाहता। लेकिन दोस्तों सफलता हमारे हाथ में नहीं होती बलकि सफलता पाने के लिए निरंतर प्रयास करना पड़ता है और उमीद भी बनाये रखनी होती है दोस्तों सफलता कोई बाजार में बिकने वाली बस्तू नहीं है जिसे आप खरीद कर ले आएं ये तो सिर्फ आप पर निर्वर करती है ये आपके प्रयासों पर आपके धहरे पर और आपके डिसीजन पर डिपेंड करती है दोस्तों आपने कई ऐसे लोगों को जरूर देखा होगा जिनको थोड़ी सी सफलता पाने में सालों साल लग जाते हैं इसी तरह दोस्तों सफलता पाने में समय लगता है लेकिन आप कुछ अलग चीज़ें करके इस समय को जरूर कम कर सकते हैं आखिरकार आप जल्दी कैसे सफल हो सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में हम आपको आचारे चाड़क के दोरा बताई गई कुछ बातें जरूर बताएंगे जो आपको सफलता पाने में बहुत ही सहायक साबित हो सकती है चाड़क की जी कहते हैं अगर आपको सफलता चाहिए तो साथ रहने में आप कभी नहीं सीख सकते अगर कोई प्रॉबलम आती है तो उसे कैसे मैनेज करना है प्रॉबलम का सलोशन क्या होगा आपको ये प्रॉबलम बहुत कुछ सीखा सकती है कोई भी इंसान जो हमेशा पबलिक के साथ चलता है वो कभी भी अपना खुद का इनके टिप्स और उनकी एडवाइज को सुन सकते हैं पर उन्हें फालो मत करें जब आप किसी दूसरे की बातों को सुईकार करने लग जाते हैं तो आपका मोटिवेशन खतम हो जाता है आप उन्हें तभी फालो करें जब आपको लगता हो कि ये आईडिया ये टिप्स मु प्लानिंग नहीं होगी तो ये निश्चित है कि आप फ्यूचर में अपने लक्ष से भटक जाएंगे और आपका मैंड टार्गेट भी अधूरा रह जाएगा इसलिए सफलता पाने के लिए ये बहुत जरूरी है कि आप अपने गोल की पूरी प्लानिंग बना लें फिर अप आपका लक्ष बड़ा है तो आप कई छोटे छोटे भागों में बांट सकते हैं इस तरह से टाइम टेविल बनाने का आपको फाइदा होगा कि आप अपने समय का सदूपियों भी कर पाएंगे और उसे बरबाद भी नहीं करेंगे दोस्तों जब भी कोई इनसान अपने दम कि श्टार्टिंग में कई निगेटिव बाते सुनने को मिलती हैं दोस्तों आपको भी श्टार्टिंग में बहुत मुश्किले जहननी पर सकती हैं आपको कई लोग आपके लक्ष से भटका सकते हैं दोस्तों आपको गुमराह करने की भी सोच सकते हैं तब आपको उस समय सा कि विवसमन मननें यह भी संबभ है की कई लोग आपको निगेटिब कमेंट और आपकी आलोचना कर सकते हैं पर आपको उनकी बातों को इग्नॉर करना होगा आपको अपने लक्ष की और ध्यान देना होगा ना कि इन फिजूल की बातों पर अगर आपने इन लोगों की बातों पर ध्यान दिया तो समझ लें कि आप अपने लक्ष पर अपना फोकस नहीं कर पाएंगे दोस्तों अगर आपको अपने लक्ष को पाना है तो आपको धैरे रखना आना चाहिए इस दुनिया में जितने भी बड़े बड़े महापुरुश हुए हैं उनमें सम्मे ये एक बात कामन थी धैरे उनके सौभाव में था अगर आपने अपने लक्ष को पाने में बहुत ही कठिन परिश्रम किया हो पर अगर आपको सफलता नहीं मिलती जो आप चाहते हैं तो ऐसे में आप हार मान सकते हैं और दोस्तों यही समय होता है जब पैटियंस आपकी परिक्षा लेता है और तब आप उन हालातों को कैसे हैंडल कर पाते हैं आपको खुद में धैरे बनाया रखना होगा अगर आप धैरे नहीं रखेंगे तो आपने अब तक जिन्दगी में जितनी भी मेहनत की है वो सब ख़तम हो जाएगी अगर आपने कटिन समय में धैरे बना लिया तो समझ लें कि आपको जीतने से कोई नहीं रोक सकता दोस्तों अगर आप में धैरे नहीं है तो इसे आसानी से पाना मुम्किन है आप अपने रोजाना जीवन में इसे अपना सकते हैं जैसे कि दोस्तों अगर आपको अपने दोस्त का 30 मिनट तक इंतजार करना पड़े तब आप कितनी देर तक उसका इंतजार करते हैं ये आपके धैरे को आसानी से बता देगा फिर इसे धीरे धीरे आप इंपरूब कर सकते हैं यही बात सफलता में लागू होती है आपको धैरे रखना आना चाहिए और दोस्तों आखिरी है उन्हें सफलता अपनी पहली कोशिश में ही चाहिए जबकि ऐसा होता नहीं है महान लोगों को भी सफलता पहली बार कोशिश करने में हासिल नहीं हुई उन्हें भी सकसेच पाने के लिए कई बार कोशिश करनी पड़ी दोस्तों अगर आपको बड़ी सफलता चाहिए तो आपको लगातार प्रयास करने के लिए तैयार रहना होगा लगातार कोशिश करने से हमें अपने टार्गेट की अपने गोल की बहुत चोटी चोटी चीजें पता चलती हैं जो सफल होने में हमारे लिए बहुत मददगार होती हैं आपने अपने पहले प्रयास में क्या गलती क थी उसे खोजें उस गलती को सुधारें इसी तरह दोस्तों जब आपकी सारी कमियां दूर हो जाएंगी तब आपको सफलता अबश्य मिलेगी तो दोस्तों ये थे मेरे दोरा बताए गए आचारे चारक की जी के कुछ बेहद अन्मोल विचार दोस्तों उम्मीद करता हूं और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविश्य में आने वाली हमारी सभी वीडियोज को आप आसानी से देख सकें मैं मिलता हूँ आपसे एक ऐसी ही मोटिवेशनल लाइफ चेंजिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए इस्टे मोटि अधिवेट इस्टे फिरलेस